आज हम बनाएंगे vermicelli pulao, तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। मैं हूं वर्षा और मेरी varsha's kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालकर गरम कर लेंगे। तेल के गरम होते एक इंच अदरक का टुकड़ा काट के डालेंगे और एक प्याज, दो हरी मिर्च डाल लेंगे। तो बराबर चलाते हुए इसे हम कुछ देर के लिए फ्राई कर लेंगे। तो प्याज हमने भून ली है, आठ से दस करी पत्ते इसमें डालेंगे। तो इसे भी एक से आधा मिनट करीब इसको चलाते हुए इसी के साथ भून लेंगे। तो इसे भी मैंने भून लिया है। अब एक गाजर छोटे टुकड़ों में कटा हुआ उसे डाला है, आधा कटोरी फ्रोज़न मटर डाली है। तो दोनों सब्जियों को प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ डालेंगे एक टमाटर। तो टमाटर को भी सब्जियों के साथ मिक्स करते हुए मैंने इसको भून लिया है। अब आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक। तो नमक मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए मसालों को भून लेंगे। तो लगभग आधा से एक मिनट करीब लग जाएगा। अब इसे ढक देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। और अब मैंने यहाँ एक बड़ी कटोरी वर्मीसेली सेवइयों को बाउल में डालकर अच्छे पानी से धो लिया है और इधर सब्जी को भी पकते हुए दो से तीन मिनट हो गई है। तो सब्जियां भी हमारी अच्छे से भुन गई हैं, हल्की सी ये सॉफ्ट भी हो गई हैं। अब इसमें सेवइयों को डाल देंगे जो मैंने धुल के रखी थी। सेवइयों को भी सब्जियों के साथ इस तरह से चलाते हुए मिक्स करेंगे और कुछ देर के लिए इसे भी हम भून लेंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अच्छे से मैंने इनको भून लिया है। अब इसमें पानी डालेंगे। तो एक कटोरी वर्मीसेली के लिए दो कटोरी मैंने पानी डाल लिया, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे हम ढककर पकाएंगे इसमें उबाल आने तक। तो तीन से चार मिनट में बढ़िया सा उबाल आ गया है। तो अब इसको हम एक बार फिर से चला लेंगे और चलाने के बाद फिर से इसको हमें ढककर पकाना है। तो मैं इसको ढक देती हूँ। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रख देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट में इसको हम चेक कर लेंगे। तो इसका जो पानी है सारा पानी जल चुका है। बहुत ही अच्छा vermicelli pulao बनके हमारा तैयार होगा। इस समय पर एक चम्मच मैंने देसी घी डाल दिया है। लास्ट में थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा, इसे बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं और गर्मा गर्म vermicelli pulao को सर्व करेंगे। Thank you for watching my video.